नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और Nfo अपडेट की वीडियो में। आज का जो Nfo होने वाला है वो आ रहा है हमारा Pharma Sector की तरफ से और म्यूचुअल फंड हाउस है बंधन म्यूचुअल फंड हाउस। इसके बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि भैया ये आपके लिए बेहतर है नहीं है। देखिए, सबसे पहली बात, मैं कम से कम पिछले डेढ़ साल से Nfo को लेकर म्यूचुअल फंड्स रिव्यू सारे ले रहा हूँ, लेकिन पिछले डेढ़ से पूरे दो साल में ये पहला ऐसा फंड है जो कि Pharma Sector से आया है, पहला ऐसा Nfo है। क्योंकि देखिए, जो दूसरे म्यूचुअल फंड हाउस है उनके ऑलरेडी जो Pharma Sector के फंड्स है वो ऑलरेडी चल रहे हैं, लेकिन Nfo जो ये पहल रहा है जो पिछले डेढ़ दो साल के अंदर आया है। तो कंप्लीट बात करेंगे, शुरू करते हैं आज की वीडियो को। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा। देखिए, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दूसरी बात, एक ग्रुप है टेलीग्राम ग्रुप, मैंने डिस्क्रिप्शन दिया हुआ, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। शुरू करते हैं। फंड का नाम है bandhan bse healthcare index fund. BSE का मतलब है Bombay stock exchange, health care मतलब हो गया हमारा Pharma Sector का ही हो गया, हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड, ठीक है। और मजे की बात यह है, ये एक इंडेक्स फंड है। सबसे बड़ी बात जो देखने वाली है, ये एक इंडेक्स फंड है। तो इंडेक्स फंड के अंदर ये होता है कि आपको रिस्क थोड़ा कम रहता है, चार्जेस भी कम रहते हैं, रिस्क भी कम रहता है, और जो रिटर्न्स होते हैं वो आपको मिलते हैं इंडेक्स के बराबर। एनएवी जो होगा इसका वो होगा दस रुपए। दस रुपए पर आपको उसका अलॉटमेंट होगा। अगर आप इसके अंदर Nfo में इन्वेस्ट करते हैं, दस रुपए पे आपको एक यूनिट मिलने वाला है। ओपनिंग डेट है इसकी इक्कीस अगस्त से लेकर तीन सितंबर, पूरे चौदह से पंद्रह दिन ये आपके लिए ओपन रहेगा इन्वेस्टमेंट के लिए। आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है उसकी जरूरत पड़ेगी एक हजार रुपए। अगर आप इक्कीस अगस्त से लेकर तीन सितंबर के बीच में अगर इन्वेस्ट करते हैं तो मिनिमम आपको एक हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करना ही होगा इसके अंदर, और मिनिमम एसआईपी होगी पांच सौ रुपए। ये एक ओपन एंडेड फंड है, आप इसमें कभी भी एंट्री कर सकते हैं और कभी भी एग्जिट कर सकते हैं। किसी भी तरीके का कोई भी पीरियड आप समझ इस तरीके की कोई बाउंडेशन नहीं है कि भाई आप निकल नहीं सकते या कुछ नहीं कर सकते। और मजे की बात, जो एग्जिट लोड है वो भी ना के बराबर ही है, 0.25%, मतलब रुपए में 25 पैसे। वो भी कोई 30 दिन और 90 दिन के अंदर ही होगा। अब ये चीज क्लियर नहीं हुई कि 30 दिन के लिए या 90 दिन के लिए, तो लेकिन चौथाई पैसे है, रुपए में चौथाई पैसे, सिर्फ 25 पैसे। तो एग्जिट लोड भी ना के बराबर है। आपको अगर फंड पसंद ना आए तो आप जब मर्जी इससे एग्जिट मार सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है ना। मतलब ओपन एंडेड फंड है, Pharma Sector बिलोंग करता है, इंडेक्स फंड है, और मजे की बात एक हजार रुपये मिनिमम आपका इन्वेस्टमेंट और पांच सौ रुपए की मिनिमम एसआईपी है। ये इसका पूरा पूरा सिस्टम है। आगे चलेंगे, बात करेंगे इसका बेंचमार्क की। तो देखिए, बेंचमार्क है इसका निफ्टी फार्मा, यही इसका बेंचमार्क होने वाला है, क्योंकि Pharma Sector का हमारा जो इंडेक्स है वो यही है, ठीक है। तो इसके बेंचमार्क के बारे में बात करेंगे कि इसके रिटर्न्स कैसे रहे हैं पिछले पांच साल में, दो साल में, तीन साल में और एक साल में। इसके रिटर्न्स के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट के लिए आपको, आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, अगर इसमें करना चाहते हैं या किसी में भी करना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड में नए हैं आप, एस I P lump sum करना चाहते हैं, तो उसमें आपको Upstox और Angel One, ये दो डीमैट अकाउंट है, एक स्टॉक होल्डर है और दोनों का डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अगर आप मार्केट में नए हैं तो आप Upstox के साथ जाएं, Upstox का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से डाउनलोड करें। लाइफ टाइम प्रोफेशनल अकाउंट मिलेगा, बेसिक अकाउंट नहीं मिलेगा। और Angel One का भी आपको लाइफ टाइम प्रोफेशनल अकाउंट मिलेगा, life time free professional account, basic account नहीं मिलने वाला है। आप डाउनलोड कर लें, लिंक पे क्लिक करके जाएंगे, फोन नंबर डालेंगे, ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के आपका अकाउंट ओपन होगा। उसके बाद वेबसाइट पे जाके केवाईसी कर दीजिएगा, छुट्टी, ज्यादा देर नहीं लगेगी, घंटे भर का काम है। तो इस तरीके से आप इन्वेस्ट इसके अंदर जो अपना डीमैट अकाउंट खुलवा लें, उसके बाद इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो भैया अब बात करते हैं निफ्टी Pharma Sector के रिटर्न्स की और उसके सिस्टम की कि कैसा रहा है। देखिए अगर मैं बात करूं निफ्टी फार्मा के पिछले पांच साल के रिटर्न्स की, पिछले पांच साल में निफ्टी फार्मा ने जो रिटर्न्स दिए हैं वो दिए हैं तेईस पॉइंट पांच परसेंट, साढ़े तेईस परसेंट के रिटर्न दिए हैं निफ्टी फार्मा ने पिछले पांच साल के अंदर। बात करेंगे तीन साल की, तो भाई तीन साल में इसने रिटर्न दिए हैं सत्रह पॉइंट नौ परसेंट, तकरीबन अठारह परसेंट। और बात करेंगे पिछले एक साल में, पिछले एक साल में इसके रिटर्न्स हैं छियालीस परसेंट। और पिछले एक महीने की बात करूं, क्योंकि एक महीने से मार्केट गिर रही है, तो भैया पिछले एक महीने में भी जो इसके रिटर्न्स हैं वन मंथ के, वो है 8.4 परसेंट। मतलब पिछले एक महीने में भी इसने 8.4 परसेंट का रिटर्न दिया ही है, ठीक। और पिछले एक वीक की बात करूं तो एक वीक में भी इसने करीबन एक परसेंट का रिटर्न निकाल कर दिया ही है। तो सबसे ज्यादा मजे की बात यह है देखने वाली कि जो Pharma Sector का फंड है ना, Pharma Sector का इंडेक्स है, ये नीचे नहीं गिरा। पांच साल में तेईस साढ़े तेईस परसेंट के रिटर्न है, तीन साल में है सत्रह पॉइंट नौ परसेंट के रिटर्न, पिछले एक साल में है छियालीस परसेंट के रिटर्न और पिछले एक महीने में है एट पॉइंट फोर परसेंट के रिटर्न, मतलब करीबन साढ़े आठ परसेंट के रिटर्न। और पिछले आप बात करूं एक वीक के, एक वीक में इसने एक परसेंट का रिटर्न दिया। तो भाई इस तरीके से देखा जाए और उसकी कुंडली नापी जाए तो किसी भी तरीके का इसके अंदर माइनस में अभी तक दिखा नहीं है। मार्केट पूरी गिरी थी, स्टॉक्स भी गिरे थे, लेकिन ये भाई साहब इंडेक्स जो है ये फिर भी पॉजिटिव में है। और पिछले एक महीने में आप देखिए एट पॉइंट फोर परसेंट का रिटर्न दिया है इसने, है ना। जो टॉप कंपनीज है इसके अंदर उसकी बात करूं तो देखिए वो है डीवी स्लैब, एक है Granules India, Glenmark pharma, Abbott India, Biocon, ये इसके टॉप गेनर है जो पिछले एक महीने में जिन्होंने सबसे ज्यादा रिटर्न्स दिए हैं। देखिए अब बात करूं इसके अंदर कौन कौन से आपके फंड्स होने वाले हैं। सन फार्मा है, डॉक्टर रेड्डी है, सिप्ला है, जाइडस है, है ना, और ल्यूपिन है, एल्केम लेबोरेटरीज है, बायोकॉन है, टोरेंट फार्मा है, डिविस लैब है, और इसके अलावा नेटको फार्मा है, सिप्ला है, ग्लैंड फार्मा है, टोरेंट फार्मा है, मैनकाइंड फार्मा है। तो इस तरीके आप देखेंगे सारी की सारी Pharma Sector की कंपनीज है इसके अंदर जो कि दवाइयां बनाती है, सारी हेल्थ सेक्टर की कंपनीज है। और देखिए एक चीज को आपको मानना पड़ेगा कि हेल्थ सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसके ना गिरने के चांसेस ना उस तरीके से बहुत कम होते हैं, क्योंकि भाई लोग अगर बीमार पड़ेंगे तो दवाई तो खरीदेंगे, दवाई चाहे महंगी हो चाहे सस्ती हो, लोगों को भले ही अपना मकान बेच के पैसे लाना पड़े, लेकिन अगर कोई बीमार पड़ता है तो भाई उनको दवाई तो लेनी पड़ती है। भगवान ना करे कि किसी को भाई बहुत कोई अस्पताल का मुंह देखना पड़े या कोई सीरियस बीमारी हो, हम तो सब प्रभु से यही मतलब प्रार्थना करते हैं। लेकिन फिर भी अगर हो छोटा मोटा सर्दी जुकाम भी होता है, कुछ भी होता है, तब भी डॉक्टर के पास तो हम लोगों को जाना ही पड़ता है ना। तो डॉक्टर के पास जाते हैं तो देखिए दवाई का कंजम्पशन तो होता ही है, चाहे गरीब आदमी हो चाहे वो हो अमीर आदमी, कोई भी हो, उसको दवाइयाँ तो खानी ही पड़ती हैं। अस्पताल तो भैया कुछ होता है तो दिखाना ही पड़ता है। और उस कंडीशन में जो Pharma Sector है तो देखो वो तो बढ़ना ही है, क्योंकि भाई कोई भी सब लोग ना खाना खाना कम कर सकते हैं लेकिन अपनी हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। तो इसलिए जो हमारा Pharma Sector है वो हमेशा बढ़ता ही है। और दूसरी बात, आप सभी को पता है कि इंडिया का Pharma Sector जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा Pharma Sector है। दवाइयों का मैन्युफैक्चरिंग सबसे बड़े हम दुनिया में दवाइयों के मैन्युफैक्चरर हैं। ये समझ लीजिए, ये कहा जाता है कि दुनिया में करीबन पचास साठ परसेंट जो दवाइयां हैं ना वो हमारी तरफ से बन के जाती है, जो जेनरिक दवाई है जो भारत से बन के जाती है। आपको पता होगा जब कोरोना काल आया था तो इंडिया ने कितनी ज्यादा जो मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स थी, जो फैक्ट्रियां थी, उन्होंने कितनी दवाइयां मंगाई हैं और वर्ल्ड के जितने भी देश थे वहां पर सप्लाई करी है। इंडिया ने बहुत ज्यादा सपोर्ट करा है कोरोना काल के अंदर और किसी भी पेंडेमिक में। तो इस तरीके से भाई फंड अच्छा होने वाला है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। इंडेक्स फंड है इसलिए आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी, ज्यादा ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, और इसके एक्सपेंस रेशियो और एग्जिट लोड भी बहुत ही कम है। तो वीडियो कैसी लगी बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को दबा दीजिएगा, और साथ में जो मैंने वो दिया है ना आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। पैंतालीस छियालीस लोग हो चुके हैं और मुझसे कनेक्ट रहते हैं, बातचीत करते रहते हैं, और भैया आप भी अपनी प्रॉब्लम पूछ सकते हैं उस पर ग्रुप में आकर, ठीक है। तो ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, साथ में अगर मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन दबा के मेंबरशिप भी ले सकते हैं सिर्फ फिफ्टी नाइन रुपीज में, ठीक है दोस्तों। आज के लिए जय हिंद।